आईपियल सीजन 14 के दूसरे फेज की शुरुवात होने में महज कुछी दिन बचे हैं सभी टीमें जम कर तैयारियां कर रही है आईपियल 14 के पहले हाफ में कोली की कप्तानी वाली टीम रॉयल चेलेंजर्स बेंगलूरू ने शानदार प्रदर्शन किया है कोली की टीम आईपियल के पहले हाफ में खेले गए मैचों के हिसाब से अंक तालिका में तीसरे स्थान पर है कोली की टीम के बल्ले बास काफी शानदार लेमे हैं तो वहीं गेंदबाजों ने भी आईपियल के पहले फेज में प्रभावित किया है लेकिन अब IPL का दूसरा फेज UAE में आयजित होने जा रहा है ऐसे में UAE में RCB क्या आपने शांदार प्रदर्शन की लैको बनाए रख पाती है या नहीं ये देखने वाली बात होगी हाला कि IPL के दूसरे फेज के शुरू होने से पहले एक बड़ी खबर सामने आ रही है RCB ने अपने उफीशल ट्वीटर हैंडल पर एक वीडियो साचा किया है और बताया है कि RCB IPL के दूसरे फेज में एक नए रंकी जर्सी में खेलती हुई दिखाई देगी हाला कि RCB एक मैच के लिए ही ऐसा करेगी RCB IPL के दूसरे फेज में नीली रंकी जर्सी में एक मैच खेलती हुई दिखाई देगी ये खास मुकाबला 20 सितंबर को कॉलकता के साथ खेला जाएगा RCB ने ये फैसला Frontline Warriors को ट्रिब्यूट देने के लिए किया है Frontline Warriors कोरोना और मानुफ समाज के बीच एक वीवार बनकर खड़े रही है यही वज़ा है कि कोरोना के खिलाफ लड़ाई में सबसे आगे रहकर अपना योगदान देने वालों का शुक्रिया अदा करने के लिए कोली की टीम मीली जर्सी पहन कर मैदान पर उत्रेगी हिलाडियों के जर्सी पर नंबर और नाम के साथ खास मेसेच लिखा गया है जर्सी पर मास्क पहनने, वैक्सीन लगवाने और हाथ धोने जैसे संदेश दिये गए है आर्सीबी के द्वारा साजा की गई विडियो में कोली ने बताये के फ्रेंचाइजी इसके लिए वित्ये मदद देगी बता दे आर्सीबी की जर्सी लाल रंकी है जबकि वो इससे पहले तक हर एक सीजन में हरे रंकी जर्सी में एक मैच खेली इसका मकसद पर्यावरन को सपोर्ट करना होता था मगर इस बार आर्सीबी की टीम हरे के बजाए नेले रंकी जर्सी बहन कर एक मैच के लिए कोली की टीम के सरहानिय प्रियास के बाद कहा जा रहा है कि कोली की टीम दिल जीतने में सबसे आगे रहती है अलगी देखने वाली बात होगी कि हर सीजन में दिल जीतने वाली ये टीम इस सीजन अपना पहला किताब जीत पाती है या नगी